हो रिष्तेदारादे फोन खड़क गए चमबल गया केंदे काकाजी छेती पेंड बनालो ये नूं किते करना देवे कोई वाकाजी रुस गया मेरा चाचा यम रीक नी ही नाले मामा मेरा गुसा वर पूर हो गया साड़ी कठेया दी फोटो होगी लीक नी ही इनने विच्च मुंडा मसहूर हो गया मसहूर हो गया नी है बेसुरी गाई की सुनने के लिए दिल से दन्यवाद और परवीन सरके आथों से 10 रुपे मिले हैं वाई बेसुरे गवईये के लिए और दिल से पार्टीन का बार बार दन्यवाद करती है बहुत बहुत गुणांकों का योगवय गिंती किसी दिये गई के बहुपद में ठीक है तो लेट्स गेट इंट इंट इट हाँ इस टोपिक से पहले माँ आपको एक इनफरमेशन दे देना चाहता हूं और अपनी उडान कैंपस बरवाला की एक आप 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 गुगल प्ले स्टोर में आपको अविलेबल रहेगा और हाँ इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कोमेंट्स में भी मिल जाएगा हर जगा आप सर्च करके देखिए एक बार उडान कैंपस आपकी सेवा के लिए हर जगे अविलेबल ठीक है तो अब यह counting and sum of coefficients ठीक है देखो questions कैसे हो गए मैं सिधे question की बात करता हूँ आप समझी जाएंगे बहुत हलकी full किसी बात है जैसे कि यह पुछा गया के 3x जमा 4 का square है ठीक है 3x जमा 4 का whole square है question में पुछा गया इसको खोले जाने पर इसके गुणांकों का योग क्या होगा ठीक है इसको खोले जाने पर इसके गुणांकों का योग क्या होगा तो question में क्या पूछा गया यहाँ तो आप एक formula भी लगा सकते हैं जैसे यह क्या है अपने लिए यह एक तरीके से a का का काम कर रहा है और यह किसका का काम कर रहा है b का और बीच में operation कैसा है positive तो a जमा b का whole square formula क्या होत क्यों है b का square और b की value कितनी है चार तो चार का square कितना हो जाएगा 16 जमा में टू इंटू ए इंटू भी तो दो गुणा में a 6x गुणा में b याने के 6x गुणा में 4 तो 24x हो जाएगा question में हमसे केवल यह बात पूछी गई कि इसके जो coefficient बनेंगा जोड कितना होगा तो coefficient य 9 है यहां से coefficient कोण है 16 है और यहां से coefficient कोण है 24 याने के 24 है हमसे पूछा गया इनका जोड कितना होगा याद रहे इनके जो भी सिंबल होते है वह consider कि जाते है तो यहां पर इसका सिंबल क्या है पोजिटिव और इसका भी सिंबल कैसा है पोजिटिव तो मेरे कहने का मतलब question क जो अनसर बनेगा वो बनेगा नो जमा सोडा जमा 24 यह दोनों positive आये हैं सोडा और 24 वजय है क्योंकि इनका सिंबल पोजिटिव था अब जोड कितना हो जाएगा 24 और 16 का जोड कितना हो जाएगा साथ हो जाएगा सोरी चालीस हो जाएगा चालीस और नो का जोड कितना हो जाएगा 49 और यह जो अभी method follow किया गया है यह method तब तक हम फोलो कर सकते हैं जब तक कि हमें a positive b का सुकेर दिया जाए a positive b की whole cube दीजे because we know the formula for these expressions इनके लिए अपने पास में formulas है अगर formula ना हो मेरे कहने का मदला जैसे यहाँ पर power हो जाती दो या तीन की बजाए 5, 7, 500, 800, 900, 1000, in that case कैसे आप solve करेंगे question को solve करने के लिए एक easy सा method follow करते हैं देखो यही से देखते हैं हमसे question पूछा गया था कि इसके coefficient का जोड कित coefficient कितना था 3 और constant coefficient कितना था 4 दोनों के बीच में operation कैसा है positive इसको bracket में ठीक वैसी बंद कर दिया जैसे पहले था power ठीक उतनी ही लगा दो जितनी की पहले थी 3 और 4 का जोड कितना हो जाएगा 7 और 7 की power ठीक उतनी बना दो जितनी की थी और 7 का सुकेर कितने के बराबर हो है पर इस बार जो method approach किया गया है यह कहीं ज्यादा सस्ता पढ़ता है इस method को follow करने की बजाए कलिए रवात एक और एक जैंपन से में इस बात को दोबारा से explain करता हूं और जो गाना भी अभी गाया था बंटी बैंस उस्ताद जी का लिखावा गाना था जोडन संदू की आवाज वे देशीक रूगा दिया हूँजिक बहुत बिंदास सिंगर चलो जैसे यह बोला गया अपने को कि 5x नेगेटिव थरी की पावर 3 ठीक है हमसे पूछा गया इसके कोफिशेंट का जोड कितना बनेगा तो वो expression की जरूरत नहीं है कि A नेगेटिव बी की होल क्यूब का फार्मूला लगाते प्रें के A की 3 नेगेटिव बी की 3 नेगेटिव टीन नेगेटिव टीन नेगेटिव छोड़ो उस बात को सिधे सिदे क्या कर देंगे X का coefficient कितना है जी 5 है constant का coefficient कितना है जी 3 है दोनों के बीच में सिम्बल कैसा हुआ है negative हुआ है bracket बंद कर दी ठीक वैसे ही जैसे के पहले थी power उतनी ही जितने की पहले थी question का answer कितना हो जाएगा पाच में से तीन गया 2-2 की power ह जाएगी तीन और दो की तीन का मतलब क्या है कि दो की तीन बार गुणा खुद 2 से तो दो तीन कितनी होती है दो गुणा दो याने के आट होती है कुछन का अनसर आ गया है सो सिंपल जैसे के कोश्चन में सिर्फ यह पूछा गया के जी तीन वाई नेगेटिव दो एक्स और पोजिटिव चार जैड की पावर साथ ठीक है इसके कोफिशेंट का जोड़ कितना बनेगा अब तो मांद रहे हो कि कोई फार्मूला प्रोच नहीं कर पाएंगे तो कोफिशेंट कोफिशेंट कितना है तो कोफिशेंट कितना है चार बीच में Late 12 लागा दिया जाएगा कहने का मतलब 2 सब्सक्राइब कुश्चन निकालने के लिए तीन में से दो गया एक और एक और जोड़ चार के साथ जोड़ कीतना हो जाएगा पांच-पांच की पावर साथ इस कुश्चन का अंसर हो जाएगा टेंशन लेने की जरूरत दिन है कि पांच की साथ बार गुणा क्या बनेगी और फिसन भी ऐसे और नेगेटिव 18S की पावर 93 हमसे कोशन पूचा गया इसके कोफिशेंट्स का जोड़ कितना बनेगा तो मैं यह कर रहा हूं यहां से 17 को उठा लो यहां से 18 को उठा लो यहां से नेगेटिव 18 को इस चीज़ को उठा लिया यहां से इसको उठाया गया है यहां से इसको उठ पॉजेटिव उठारा सी नेगेटिव उठारा तो कैंसल हो जाएगा पॉजेटिव सत्रा है और नेगेटिव उठारा है कितना बचेगा नेगेटिव वन बचेगा की पावर कितनी है 93 है अब एक की पावर 93 बार करो याने के एक की गुणा तिराण में बार करो चाहे तिराण negative की अगर power कोई sum संख्या याने के कोई even number English medium वाले तो ये बनता भई positive और negative की power अगर कोई विसम संख्या है English medium वाले जिसको बोलते है odd number अगर odd power है तो याता है negative इस case में negative की power कैसी है विसम संख्या आने के odd number है तो ये कैसा आएगा negative one इस question का right answer हो जाएगा so simple अभी किस पर काम कर रहे है sum of coefficient in given any polynomial ठीक है इसके बाद में हम start करेंगे sum of coefficients in a given polynomial किसी बहुपद में ठीक है अच्छा आप लोगों से question है दो question छोड़ूँगा एक छोड़ूँगा मैं counting के उपर एक छोड़ूँगा sum के उपर ठीक है अभी के लिए मैं sum के उपर छोड़ रहा हूँ उसका comment में आप मेरे को answer दे दीजिएगा और मेरा पहला question है sum को लेकर के question है के 1 by 2 x positive 1 by 2 y negative 1 by 3 z ये z है और ये 3 है ठीक है आपने बताना है इसमें sum of coefficient कितना बनेगा comment में ठीक है अब बात कर लेते हैं counting of coefficients की ठीक है जैसे के मेरा पहला question ये था 3 x positive 4 की power 2 अगर इसके लिए sum of coefficient क्या बनेगा याने के गुणांकों का योग क्या बनेगा तो 3 और 4 का जोड़ 7, 7 की power 2, 9 इंचस पर अगर पुछाद है के counting of coefficients कितनी बनेगी याने के counting of trumps पदों की गिंती कितनी बैठेगी इस expression को खोलने के बाद में तो एक बार तो मैं उसी basic method से करवा देता हूँ ये अपना A है और ये अपना B है और A जमा B का whole square का formula आपको पता होगा उसके according ये बन जाएगा 9X square याने के A square positive B square याने के 4 का square 6, positive 2AB तो 2 गुणा में 3X 6X गुणा में B याने के 4 याने के 24X तो देखो जो भी symbol हो positive negative से लेना देना नहीं है जो भी symbol हो चाहे positive चाहे negative उसके बाद में एक नई टरम आएगी तो ये अपने आप में एक टरम है ये अपने आप में दूसरी टरम है और ये अपने आप में तीसरी टरम है तो question का answer कि इसके अंदर counting कितनी बैठेगी number of terms कितने आएगा question का answer बनेगा 3 clear है मेरी बात पर इस method का प्रोच करने के लिए हमने एक बहुँ ज़्यादा basic method का यूज़ कर लिया इसकी बजाए हम sort में यू question का answer कैसे निकाल सकते हैं उस पर मैं बात कर रहा था देखा अगर आपको कभी भी कोई टरम दी जाए जैसे कि ये बात कोल दी जाए यहां मैं फार्मूला लिखू हूँ हमा इस question के लिए a1 जमा a2 जमा a3 up to so on और इस परकार गए positive a k कहने का अब अब समझ गए ये पहली टरम है ये दूसरी है ये तीसरी है ये kv टरम है k की value कुछ भी हो सकती है 5, 7, 8, 9, 20, 22 कुछ भी हो सकती है और इसकी power दे दीगी अपने को whole power n ठीक है question का answer निकाल लें के लिए क्या करेंगे सबसे पहले वो power उठा ले याने के n इसके अंदर जोड़ दे जितनी की number of trams यहां है याने के k इसमें से a कम कर दे याने के negative 1 और इसका combination करवा दे k negative 1 के उपर ये इस question का answer होनेगा अब जिन बच्चों को ये बात समझ में नहीं आ रही है कि ये क्या हो गया तो वीडियो की description में एक link होगा permutation and combination के नाम से टोपिक लिख रखा है मैंने वो करवा रखा live आ करके solve करवाया गया था उसके अंदर आप देख ले ना एक बार थोड़ी सी ज्यादा पकड़ बनाने के लिए पर हाँ अभी के लिए मैं एक बार आपको recap दे देता हूं कि ये काम कैसे करता है उसके बाद मैं miss question का answer निकाड़ूँगा अगर मेरे को दिया जाए भई NCR जो non-med से बच्चे है उनको दे बात पता होती है पर कुछ ऐसे बच्चे है जो math के साथ में पहला पहला प्यार होता है 1,2 का जो math होता है उसके साथ में तो NCR को अगर आप solve करना चाहिए तो इसका मतलब क्या होता है टोटल number of objects है N उनमें से R लिये गई है और उनका combination बनाना है दो तरीके से हम objects को कुछ दिये गए objects में से उठा सकते हैं combined करके या promotize करके या प्रमोटेशन के नाम पर या combination के नाम पर यहां combination के नाम पर उठाएं गए हैं तो formula बनेगा उपर वाले का factorial adjectives and factorial अब कुछ तो इतने weak है मैत में कि ये देख करके symbol ये कहेंगे कि ये क्या है और उन्होंने देखा होता है जैसे कि हिंदी subject में हिंदी विश्य में होता है ये symbol और इस symbol का नाम होता है विश्य में अदी बोदक सबद है ना और ये लगा होता है हे अरे रे के आगे तो इसको देख करके कह रहे होते हैं हे अरे अन ये हे अन और अरे अन नहीं है ये क्या है अन का factorial है ये एक symbol है अभी मैं कुछ टाइम बाद इसका example लोगा तो आपको समझ में आ जाईए फिर करदे आप निचे वाले का factorial याने के divide करदे आर फैक्टोरियल से इन टू में इन दोनों के negative का factorial याने के n गटा आर का factorial मेरे कहने का मतलब ये है पहले हम वागत अचक्व संख्या है सभू यह क्या बनेगा तो चार fairy sagt." कुल को हिंदीं में बोलते हैं करम गुणित याने कि कहन के करमसे गूणा कर दें चार को तब तक देख सकते हैं, जब तक है जान, value कितनी हो जाएगी, 4 तीय 12, 12 दूने 24, 24 गुना में 1 हो जाएगा 24, तो 4 के factorial की value कितनी होती 24, जैसे के बोलाजाएगी 3 का factorial क्या होगा, तो 3 को करम से गटाते हुए चलें, 3, 2, 1, गुना कितने के बराबर हो जाएगी, 3, 2, 6, 1, 6, 6, जैसे के बोला जाएक 5 का फैक्टोरियल की वैल्यू क्या बनेगी तो मैं कहा रहा हूं 5, 4, 3, 2, 1 इनकी अपस में गुणा कर दो वो होगा 5 का फैक्टोरियल जोगी कितना हो जाएगा 120 120 हो जाएगा ठीक है ना हां रही बार जैसे के 5 का फैक्टोरियल है इसको मैं यूँ भी ऑठी है ना जो यहां थी राइट दोनों बोक्स में सेम बात है तो इसकी जगा क्या लिखा दा सकता है 4 मतलब मैं 5 फैक्टोरियल को यूं भी लिख सकता हूं 5 गुणा में 4 का फैक्टोरियल कलिर है मेरी बात तो इस प्रकार भी इसको शुलू अपा प्रोसेस को रोख सकते बीच में slow कर सकते हैं इस तरीके से भी ठीक है तो NCR का मतलब यह होता है इसका मतलब है इसका तो factorial हुआ करेगा उपर बटे का निसान इसका factorial नीचे फिर इन दोनों के अंतर का factorial नीचे साथ में गुणा में ठीक है जैसे एक example लेता हूँ अब यह question मैंने साफ नहीं गया है जिससे के मेरे को बोल लगा है कि छे सी दो है ठीक है मैं यह कह रहा हूँ कि NCR factorial NCR को solve करने के लिए क्या किया जा सकता है N का factorial adjectives उपर वाड़ेगा बटे में R का factorial इंटू में इन दोनों के अंतरियाने के N negative R का factorial यह किया जा सकता है तो 6 का factorial उपरा जाएगा बटे में कुना जाएगा 2 का factorial और 7 में कुना जाएगा 6 और 2 का अंतरियाने के 4 का factorial अब देखो छे फेक्टरियल को में लिख सकता हूँ, छे गुणा में, पांच गुणा में, चार गुणा में, तीन गुणा में, दो गुणा में, एक और उसको में लिख सकता हूँ, चार फेक्टरियल, मैंने इसको चार फेक्टरियल पर क्यों रख दिया, क्योंकि बटे में कुणा और वह चार फेक्टारिल चार फेक्टारिवल केंसल हो जाएगा और साथ वह कोण है 2 वैल्यू कि आपनेगी दो गुना में एक याने के 2 बनेगी 2 से चेट जाएगा तीन पर थीन और 5 कि याने की पंदरा याने के 6 गिल्यूकित नहीं हो जाएगी 15 15 15 कि बराबर होती है उमीद करता हूँ अब आपको ये concept कलियर होगा ये इस question का पार्ट तो जरूर है पर genuinely यह चीज़ आई जिस चीज़ से है जो जगह इसका बेस है जो जगह इसका घर है वो है permutation and combination फिर से एक बार वीडियो के लिए मैं आपको जरूर सजेश्ट करूँगा कि एक बार वो वीडियो आप देख लेड़ा ठीक है अब इस question का answer निकालते हैं देखने एक बार मैंने कहा सबसे पहले दो power उठालो power कितनी है दो उठाले इसमें जोड़ो number of trams कितने है जैसे कि यह ट्रम्स कितनी है ब्रैकेट में कितनी ट्रम्स है निचे एक और एक यह जोड़ दिया दो में से एक कम कर दो combination निचे क्या करना है के से एक कम और के का मतलब कितना है जितनी number of trams already है और ट्रम्स कितनी है एक और एक दो से एक कम ब्राबर क्या जाएगा देखना एक बार दो का जोड़ चार है ना चार से एक कम कितना हो जाएगा तीन लिख लेता हूं मैं सीधे यह हुआ थरी और सी और और दो से एक कम कितना हो गया वन थरी सी वन को सोल करना है जिसको सोल करने के लिए मैं क्या कर सकता हूं तीन का factorial as it is बटे में निचे वाले एक का factorial और गुणा में इन दोनों के negative difference का factorial और तीन और एक का अंतर कितना होता है दो का factorial वैल्यू क्या हो जाएगी तीन फेक्टरिय एक दो तीन ठीक है अब दुआदार एक चार पांच एक्जेंपल बैक टूबैक लेते हैं ताकि यह बात आपको क्लियर कट हो जाए है ठीक है और देखो जैसे बात बोले गई के जी पांच एक्स नेगेटिव तीन की पावर तीन ठीक है हमसे question पूछा गया कि इसके अंदर counting of coefficients कितना बनेगा counting of coefficients याने के गुणांकों की गिंती कितनी बनेगी सम निकालना होता तो question का अंसर कितना आ गया था पांच में से तीन गटाया दो दो की पावर तीन question का अंसर हो गया आठ ठीक है अभी के लिए हम क्या कर रहे है counting कर रहे है तो counting करने से पहले एक बार आपको मैं basic method फिर से approach करके दिखाता हूँ ये क्या एक तरीके से a है ये क्या एक तरीके से b है और इन दोनों के बीच में क्या यूज हुआ है negative और इसकी पावर कितनी है 3 a गटा b का 3 मेरे खाल से formula सभी को आता हुआ formula क्या बनेगा a की 3 गटा b की 3 negative 3 a b और into में a negative b ये बनेगा इसी को मैं ये लुक सकता हूँ a की 3 negative b की 3 negative इन दोनों की गुणा 3 a square b और इन दोनों की गुणा negative negative positive 3 a b square ये बनेगा number of terms कितना आ गया एक जो भी symbol है positive negative के अलावा वो अपने आप में एक term को different कर देता है अला कर देता है 3 और ये 4 तो इस expression के अंदर number of terms कितनी बनेगी 4 पर method क्या रहेगा वो method for logger के में दिखा रहा हूँ आपको n की value कितनी है 3 में जोड़ दे number of terms कितनी है 1 और 1 2 से 1 कम कर दे combination number of terms थी 2 से 1 कम कर दे question का answer कितना बनेगा 3 और 2 का जोड 5 5 से 1 कम कितना हो गया 4 C 2 से 1 कम कितना हो गया 1 अच्छा वैसे तो ना जब भी यहां C के बाद में 1 आ जाता है ना तो कभी भी solve करने की जरूरत नहीं मेरे कहने का मतलब यह है अगर आपको कभी भी दिखाई पड़े nc1 यहां तक का cover हो रहा है nc1 अगर कभी भी आ जाए ना तो सीधे सीधे question का answer होता है n nc1 का मतलब होता है सीधे सीधे n आएगा question का answer हाँ अभी के लिए में बात दाता हम question का answer ऐसे कतीनी आएगा कि जो यहां power आ रही है दो पिछे वाले question के लिए जैसे answer बनेगा दो जमा एक तीन इस question के बनेगा power है तीन तीन जमा में एक चार यह तब तक हो रहा जब जो इस question का answer बनेगा फिर भी अगर आपको यह use करके देखना है तो देख लेक बर चार उपर वाले का factorial बटे में को नाएगा निचे वाले का factorial एक का factorial इन दोनों के gap याने के negative याने के तीन का factorial राइट और इसकी expression को solve करने के लिए मैं कहा सकता हूं 4 factorial को लिख सकते हैं 4 गु इस expression में counting of coefficients कितनी बैठेगी चार के वराबर बैठेगी ठीक है एक बार फिर से आपको repeat कर देता हूँ मैं उडान campus भरवाला की अपनी आया पा चुकी है उडान campus के नाम से आप ये नाम सरच करें google play store में जाकर के अन्य था आपको description में link मिल जाएगा वहाँ से आप download कर सकते है comment में भी आपको मिल जाएगा कि कहीं न कहीं application का link दिया वह ठीक है डाउनलोड कर लें बहुत अच्छे चीज़े वहाँ पर आती रहेगी हाँ आप app के regarding channel के regarding कोई भी suggestion देना चाहें कोई भी हमें कुछ भी बताना चाहें कि आप सर ये कर सकते हो या ये कर सकते हो या ये आप आपकी कमी है तो हम उन कमीयों को दूर करने का जो भी आपको लगे के family हैं सबके सब तो जितने भी drawbacks है हमारे या जो भी आपको अच्छी बाते लिखती है comment में जरूर बता दिया करें अगर आपको वीडियो पसंद आती तो like करते रहा करें अगर नहीं आती तो dislike भी कर दि और सिग्नोर मत करो ठीक है देखो मैं यह करा था जैसे बात बोलता है मिल गया कि जी साथ x गटा में 6y ठीक है और जमा में z और इसकी power है 4 हमसे पूछा गया इसके अंदर counting of coefficient कितनी बनेगी उससे पहले मैं repeat करवा देता हूं sum of coefficient कितना बनेगा साथ में से छे गया एक और इसका coefficient कितना है एक याने कि साथ में से छे गया एक और एक का जोड़ दो दो की power 4 इसके गुणांकों का योग बनेगा दो की power 4 कितनी होती है 6 question का answer आ गया वो तो पुराना part हुआ counting कर रहे थे तो counting करने के लिए अब देखो तुम यह नहीं कह सकते question का answer बनेगा चार में एक जोड़ दो जी question का answer पांच आएगा गलत हो जाएगी बात जो पिछे वाड़े number of drums कितने है एक दो तीन से एक कम value किसके बराबर होगी देखना एक बड़ चार और तीन साथ साथ से एक कम 6C 3 से एक कम 2 6C2 की value क्या बनेगी इस फार्मूले से उपर वाड़े का factorial ले आने के 6 का factorial बटे में कुण आएगा निचे वाड़े 2 का factorial और इन 2 में क्या आएगा इन दोनों के gap difference का factorial 4 का factorial बराबर है 6 factorial को में लिख सकता हूँ 6 गुणा में 5 गुणा में 4 factorial बटे में यह आएगा 4 factorial as it is इसलिए 4 factorial पे रोका गया ताकि cancel out हो जाए 2 factorial की value क्या होती है दो गुणा में 1 याने के दो और यह दोनों गुणा में 4 factorial से 4 factorial कट जाएगा 2 से 6 कट जाएगा 3 पर 3 की और 5 की गुणा उकर के answer कितना मिल लिएगा 15 याने के 15 मिल लिएगा चार और एक का जोड़ पांच इस question का answer नहीं है बलके इस question का answer कितना बनेगा 15 याने के जब इसको हम binomial expression से expand करेंगे तो इसके अंदर counting गुणांकों की केलो ट्रम्स की केलो वो बैठेगी 15 के बराबर ठीक है ना और उसको निकालने के लिए हम जिस method को अप्रोच कर रहे हैं वो आपको बोड़ पर दिखाई दे रहा हुआ साफ साफ कि ये method अप्रोच किया जा रहा है ठीक है ना देखा अब जैसे question में बोलता हूं मिले गया कि जी और यहां दिया गया मान लेते हैं 90 कलियर हमसे पूछा गया कि counting of coefficient गुणांकों की गिंती कितनी बनेगी तो मैं यह कह रहा हूं question का answer निकालने के लिए सबसे पहले तो n उठा लो power कितनी है 90 में जोड कर दो किसका number of trams already कितनी है एक दो तीन चार पांच पांच जुड़ हैं पांच से एक कम कर दो कहने का मतलब last का जो pair बनता है वो repeat होते है ठीक है अब देखना 95 ग में इन दोनों के अंतर चयार गया ओ से करते करते एक तक चले जाएंगे तक इना वे सिर्द में गुणा में गुरामे गुणा में इकनमे गुना में नभे का फेक्टॉरियल बते में को नाएगा च्यारका फेक्ट व्लाईगा और चार जाएगा इस नब्बबे का फैक्टरिल आएगा इस नब्बट एक्टरिल-से नक्टर टे चैंकिया काँचल जाएगग 47 into 31 into 23 into 91 इस question का answer बढ़ेगा याने कि इस expression को जब आप expand करेंगे binomial लगाने की जरूरत नहीं सिधा सा काम ये कर लेंगे तो counting कितनी बैठेगी terms की इतने के बराबर बैठेगी अभी के लिए ये बात त्या है कि question के option में ये चीज दिखाई नहीं पड़ेगी बलके चार option बरेवे मिलेंगे पर उन option के लिए मैं आपको 99% बढ़ा देता हूं possibility आप कैसे question का answer क्लिक कर सकते हैं आप केवल एकाई का अंक निकाल लें एक की 3 से गुणा 3 तीन की 1 से गुणा 3 तीन की साथ से गुणा 21 और 21 में इकाई का अंक कोण है एक यानि के जिस question के option में होगा इकाई का अंक एक वो question का answer बन जाएगा अगर ऐसा है कि दो option पर एक option पर एक अंक एक है पर एक option दिया गया है डी उप्रोक्त में से कोई नहीं तो in that case आपको question को soul ही करना पड़ेगा कहने का मतलब यह गुणा करके ही बताना पड़ेगा फिर बाकी ओर कोई method नहीं alternative ठीक न अब इमें एक last example और ले लेता हूँ और उसके बाद में मैं आपको home रख के नाम पर एक question दूँगा soul करने के लिए ठीक है देखोब हमा लेते ही यह बोला गया कि a जमा बी जमा तीन सी और इसकी पावर दी गई है 71 ठीक है a जमा बी जमा तीन सी की पावर 71 पूछा गया counting of coefficient गुणांकों की गिंती कितनी बनेगी इस polynomial के expand करने के पशाथ अच्छा उससे पहले sum आपको फिर से repeat करवा देता हूँ इसका coefficient एक है इसका भी coefficient एक है एक और एक का जोड़ दो दो और तीन का जोड़ पाँच पावर 71 क्या हो जाएगा sum of coefficient गुणांकों का योग हो जाएगा पाँच की पावर 71 ठीक है लास्ट के दो repeat करने है देखो लास्ट के लास्ट का कपल repeat करना है के negative 1 याने के number of terms तीन से एक कम इस question का answer बनेगा भी 71 और 3 74 74 से एक कम कितना हो जाएगा 73 और C 3 से एक कम याने के 2 question का answer निकालने के लिए क्या करेंगे 73 factorial ये वड़ा यूज हो रहा है N का factorial बटे में R का factorial याने के 2 का factorial और into में कोन होता है N गटा R का factorial तो 73 से 2 गया 71 का factorial question का answer निकालने के लिए क्या करेंगे 73 factorial के में लिख सकता है नो 73 गुणा 72 और गुणा में 71 का factorial ये देखो 71 factorial पे छोड़ दें क्योंकि निच्छे कटे है साथ में कोना आएगा दो का फेक्टरिया ने के दो गुणा में कोना आएगा 71 का factorial as it is लिख लिए 71 फेक्टरियल से कत्र फेक्टरियल cancel out 2 से बैतर को cancel किया जा सकता है 36 पे तो कोश्चन का अंसर क्या बनेगा ठीक ना ऐसे चूज कर सकते हैं अन्यदा आपको बुणाई करने पड़ेगी ठीक है उमीद करता हूँ आपको यह टोपिक अप समझ में आ गया होगा अब आपको मैं एक गर्से करने के लिए कोश्चन दे देता हूँ जो आपने सोल करके मेरे को बताना है मेरा पहला कोश्चन था यह जिसका आपने कोमेंट में जरूर जरूर जवाब देना है गलत सही की बात अलग है और किसी का और का कोमेंट का अंसर दे करके अपना अंसर चेंज ने करना जो E जमा अप्टो सोन जमा में 26 Z की पावर 3 ये मेरा पहला कोश्चन था जिसके लिए आपने बताना था Sum of coefficient ठीक है ना गुणाकों का योग ये मेरा है दूसरा कोश्चन जिसके लिए आपने बताना है मेरे को counting of coefficient गुणाकों की गिंती बतानी है इस कोश्चन के लिए ठीक है इन दोनों कोश्चन का अंसर आपने मेरे को जरूर कोमेंट सेक्षन में दे देना है ठीक है और मैं एक बार फिर से फाइनली रिपीट करता हूँ उडान केंबस की जो एप आ चुकी है गूगल पले स्टोर से डाउनलोड कर ले अन्य था आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत सुक्रिया हमारे साथ जुड़े रहे हैं हमें सुपोर्ट करते रहे हैं प्रकार हमारे साथ बने रहे हैं सटे हेल्दी सटे वेल्दी रभ खैर करें जैहिन जैवारत